आप सभी का एक बार फिर सी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोगों के घर में आपसी व्यमनस्य और हमेशा तनाओ की इस्ति बने रहती है तो आज का जो उपाय है वो आप लोगों के लिए बहुत ही जड़ा लाब दयक होने वाला है क्योंकि ये उपाय हम बाबा की द्वार का माई से जी हाँ आप सभी देख सकते हैं पीछे में जल रही बाबा के खंड दुनी और बैठे हुए शिर्डी के साई बाबा बाबा की द्वार का माई से ये उपाय को मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हुआ हूँ तो चलिए भक्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ भक्तों अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपके घर में माता लज़मी का आगवन नहीं हो रहा है और जब भी आप प्राताकाल में सोकर उठते हैं तो आपके मन में दिमाग में एक अलग सा उल्जन बना रहता है तो साथ ही आपके सारे परसानियों का हल इस वीडियो में आपको इस उपाय से मिलने वाला है क्योंकि जो चीज हम बाबा की पूजा में प्रती दिन करते हैं उसी चीज को मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं जो बहुत ही सरल और सहज उपाय है तो चरो भक्तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आखिर आप लोगों को करना क्या है भक्तो आप लोगों से बस एक आगरा कि अगर आप लोगों ने अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नॉटिफिकेशन वेल को अन कर लीजिए एसे ज्यानवर्धक वीडियो प्राप्त करने के लिए क्योंकि हम बाबा की द्वार का माई में बटे हैं और अगर आपकी जीवन में कष्ट परसानी है तो आप सभी भी बाबा की द्वार का माई के लिए एक माहा एक दिन की लगणी जरूर दान करें ताकि आपके कष्टों को साही बाबा की दुरी में बाबा जला कर खत्म करें तो चलिए मैं आपको बताता हूँ अब उस पाय को आप लोग बाबा को प्रती गुरुवार को या हर दिन जैसी आपकी सिप्छा रहती है गेंदे का फूल की माला पहनाते हैं तो आप लोगों को करना क्या है सिर्फ और सिर्फ ग्यारा गेंदे का फूल लेना है तो आप लोगों को करना क्या है ग्यारा गेंदे का फूल लेकर हर गुरुवार को जी हां याद रखिएगा हर गुरुवार को आपको इसको चलाना है और चलाते समय आप लोगों को कोई भी मंत्र साही बाबा करा या तो फिर ओम श्री साही ना थायरमा या फिर साही बाबा कर जो गुप्त मंत्रे हमने अपने यूटूब चैनल पर डाला हुआ है उसे भी आप 11 बार बोलकर 11 फूल को प्रती गुरुवार को चलाना है मैं मंत्र बता देता हूँ मंत्र है ओम नमो स्री साही प्रभुनमा ओम नमो स्री साही प्रभुनमा इस मंत्र को बोलना है 11 फूल लेना है और अपनी परसानी बाबा को बता कर 11 बार जाप करके 11 फूल को बाबा के स्री चर्णू में आपको हर गुरुवार को अरपन करना है तो ये कम आपको सिर्फ और सिर्फ साथ गुरुवार तक करना है और आप लोगों को बाबा के स्री चर्णू में जो आप फूल चढ़ाते हैं उसको वहीं पर किनारे पर साथ गुरुबार कहीं पर कटे करके रखते जाए उसे आपको वहां से हटाना बिल्कुल भी नहीं है और अगले गुरुबार आपको उस फूल को उठा कर या तो आपके घर में क्यारी होगा अगर आप लोग लगाते होंगे तो उस क्यारी में उसको डाल देंगे तो ऐसा करने से वहां पर नया फूल भी निकल जाएगा लेकिन एक हपता तक उस फूल को आपको नहीं हटाना है बस किनाले करके रखना है और अगले गुरुबार को उठा कर किसी क्यारी में आपको डालना है जिससे नया फूल वहां पर उग जाएगा अब बहुत लोग ये कहेंगे कि 11 फूल हमको चड़ाना है गेंदे का लेकिन अगर पिला फूल नहीं मिल पा रहा है तो कोई बात नहीं है आपके घर में कोई भी फूल होगा उस फूल के 11 फूल आपको तोड़ लेना है और उस 11 फूल को आपको हर गुरुबार को बाबा को बाबा केस्री चड़नों में चढ़ाना है अब इससे क्या होगा मैं आप लोगों को बता देता हूँ अब आप लोगों को बाबा केस्री चड़नों में फूल चढ़ाने के वाद संकर्थ करना है और आपके घर में जो भी जिस भी प्रकार की बाधा हो कई प्रकार की बाधा भक्तों को घेरी रहती है, किसी का विवाह नहीं हो रहा है, किसी के घर में धन की कमी है, किसी के घर में नौकरी चाकरी नहीं लग रही है या आपसी वेमनस्त तनाव बहुत सारी प्राबलम भक्तों को हर समय घेरी रहती है तरह तरह की तो आप इस अंकल्ब ले लें तो जो मैंने आप लोगों को उपाय बताया है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 11 अंक सूब होता है इसलिए 11 फूल का मैंने आप लोगों को ये उपाय बताया है जिसे आप लोगों करना है अगर आप चाहते हैं तो आप 21, 59, 101 का भी फूल का भी कर सकते हैं और जो पीला फूल हम चाहते हैं उसका मतलब होता है गुरू के प्रती पता पीला फूल बहुत ही ज़्यादा शुब माना जाता है जिसके घर में गुरू की कृपा होती है उसके घर को साही गुरू खुद ही चलाती है इस पीला फूल का यही बहुत बड़ा महत्र माना जाता है तो ये माना जाता है कि जब हमारे शिर्डी के साही बाबा की प्रती दिन हम पूजा पाट करते हैं और जब बाबा प्रशन होते हैं तो उनका निवास हमारी घर पर हो जाता है इस उपाय को आप लोग करके देखिएगा बहुत ही चमतकारी उपाय है जिसे करने से आपको चुटकियों में लाग प्राप्त होगा अब मैं एकात उपाय और आप लोगों को बता देता हूँ आप एक चीज और कर सकते हैं कि जब आप 11 फुल चरहाएं तो बाबा की 11 वचन 11 वार बोलना है कैसे मतलब अगर आप एक फुल अरपन कर रहे हैं तो एक फुल अरपन करते समय 11 वचन को एक बार बोले मतलब जो शिरडी में आएगा आपद दूर भगाएगा चड़े समाधी की जो सीड़ी पैर तले वो दुख की पेड़ी त्याग सरीर चला जाओंगा भगत हे तु दौड़ा हाओंगा मन में रखना दिर्डविस्वाज करे समाधी पूरी याज मुझे सदा जीवित ही जानो अनुभाव करो सकत पहचानो मेरी सरण न खाली जाए वो तो कोई मुझे बताए जैसा भाव रहा जिस जन का वो ऐसा रूप हुआ मेरे मन का भार तुम्हारा मुझ पर होगा वचन न मेरा जूटा होगा आसाहेता लोबर पूर जो मांगा वो नहीं है दूर मुझे मेरी वचन मन काया उसका रिणा कभी चुकाया धन धन वो भक्त अनन मेरी सरण तजिसे नन यह जारा वचन सभी भक्तों को याद है तो आप सभी एक फूर अरपन करे जारा वचन बोले एक पताना है तो चलिए एक एक करके हम फूर अरपन कर देते हैं और आप लोगों को एक फूल में एक बार मंतर जपना है हो जाके तो ग्यारा वजन का जपना है तो सबसे पहले हम बाबा के स्री चलनों में चलाते हैं करके बाबा के स्री चलनों में अरपन कर दिये हैं क्योंकि हमने गेंदा फूल नहीं मिला इसने हम पीला फूल अरपन बाबा को कर दिये हैं इस तरह आप भी करें और आप लोगों को अगर इस उपाय से लाब होता है तो कमेंट करके आप अपनी राय जरूर दिखाए लेंगे इसी तरह कि और वीडियों की सांतब तक लिए बहुत बहुत धन्यवाद ओम साहिरा